हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं ऑल गवर्नमेंट जॉब अपडेट। मैं लेकर के आया हूं बहुत बड़ी vacancy news. Indian air force new vacancy आ चुकी है। एज क्या रहेगी, ऑफलाइन फॉर्म है, टेंथ व ट्वेल्थ व बीए ग्रेजुएशन इसमें फॉर्म भर सकते हैं। बिना परीक्षा जॉब है, इसमें एग्जाम नहीं होगा, बिना एग्जाम आपकी जॉब होगी। क्या होगा यदि एग्जाम नहीं होगा तो क्या होगा, उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। लास्ट डेट नज़दीक है, लास्ट डेट नज़दीक है। ऑफलाइन फॉर्म है, आप टाइम से फॉर्म जल्दी इसमें फॉर्म भर दो। पूरे भारत के लिए मेल एंड फीमेल दोनों के लिए भर्ती आ रखी है, ठीक है। तो मैं पूरी एक एक करके पूरी डिटेल पे बात करूंगा। उससे पहले यदि आप सभी नए हो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। इसके अलावा जो हमारी एनसी है, जो जो इंडियन airforce में एनसी की भर्ती आती है वो बहुत जल्द आएगी, तैयारी शुरू कर दो। हमने क्लासें भी स्टार्ट की हैं और कल हमने एक इंग्लिश की क्लास ली थी, शायद आपने सभी ने देखी होगी, यदि नहीं देखी तो जाके देखे। उसमें मेरा कोई स्टूडेंट है जो इंग्लिश की क्लास लेके मुझे भेजा था वो देखने के लिए। हो सके आपको यदि पसंद आए तो अगली क्लास लाएंगे, नहीं तो नहीं। बाकी जीके की कंटिन्यू आएंगी और इंग्लिश की सर से मैं बात करके जल्दी इंग्लिश की क्लासें शुरू करूँगा, ठीक है। तो अभी आप वो क्लास ज़रूर देखें और क्लासें देखते रहे, पढ़ाई करते रहे। जल्द वैकेंसी आएगी एनसीपी। और ये इंडियन airforce की किस प्रकार की वैकेंसी है, कहाँ जाना, कैसे करना, उसकी ऑल डिटेल हम बात करेंगे, ठीक है। मैं चलूँ इनकी फुल डिटेल पे, उनके नोटिफिकेशन पे। उससे पहले एक बार फिर से, अभी तक हमारे सभी प्लेटफॉर्म को आपने ज्वाइन करके नहीं रखा है तो जल्दी जाके ज्वाइन कर ले, जिसमें मेन मेन है वो telegram group है, telegram channel है, Instagram Page है और WhatsApp channel है, WhatsApp group है, यही है जो सब आप ज्वाइन करके रखें, ठीक है। और मेन जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसे सब्सक्राइब करके रखें, जल्द आपको यहाँ नोटिफाई दे दिया जाएगा, ठीक है। मैं चलूँ इनके फुल नोटिफिकेशन पे। ये वैकेंसी वायुसेना स्कूल कानपुर में आ रखी है और airforce स्कूल कानपुर आप सभी ने देख लिया है, कैंट में ये भर्ती आ रखी है। भारतीय वायुसेना स्कूल कानपुर द्वारा विभिन्न पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी कर दी गई है, ठीक है, जिसमें हेल्पर है, वॉचमैन है, क्लर्क है तथा टीचर के पदों पर ये भर्ती आ रखी है, ठीक है। इसमें कैसे क्या फॉर्म भरना उसकी देखो आयु सीमा की बात कर ले सबसे पहले एक जुलाई 2024 के अनुसार की जाएगी। महिला व दिव्यांग आवेदकों को ऊपरी आयु में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, ठीक है। आयु की गणना है जो एक एक जुलाई 2024 के अनुसार की जाएगी और महिला व दिव्यांग आवेदकों को ऊपरी आयु में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, ठीक है। आवेदन शुल्क की बात कर ले तो कोई शुल्क नहीं होगा, जीरो रुपये आपको शुल्क है, ओनली फॉर आपको फॉर्म भरना है ऑफलाइन। और पते जो ऑफलाइन आप या तो जा जाके जमा कर रख सकते हो या फिर साधारण डाक जैसे भी देखो या लिख रखा है। आवेदन पत्र अपने गांव के कहीं से भी डाउनलोड कर सकते, कोशिश करेंगे हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको डाउनलोड करके भेज देंगे, ठीक है। डाक द्वारा आवेदन पत्र भेजने का पता है, आप कैसे भी भेज सकते हैं, स्पीड पोस्ट या साधारण डाक कोई भी भेजो, आपकी कोई इसमें नहीं दे रखा कि उसी से भेजे, ठीक है। इसका एड्रेस है air force, the principal air force school Nathu Nathu Singh road Kanpur cantt, ठीक है। ये स्कूल का नाम दे रखा है। आवेदन के साथ संलग्न किए जाने वाले दस्तावेज ये है, जिसमें सभी शैक्षिक एवं वैश्विक योग्यता के प्रमाण पत्र आप टेंथ ट्वेल्थ जो भी आपने कर रखी है उसके डालने हैं। जन्मतिथि हेतु शैक्षिक योग्यता का प्रमाण पत्र चाहिएगा। जाति प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि, यदि आरक्षित पद या वर्ग से आप हो तो ये जाति प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि आपको साथ में देनी है, ठीक है। अनुभव प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि आपको साथ में यदि पद संबंधी हो तो आपको देना है, ठीक है। दो स्वयं का पता लिखा, तीस तीस रुपए के डाक टिकट लगा, लिफाफा अंदर डालना है। दिव्यांग या भूतपूर्व होने पर संबंधित प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि आपको अंदर देनी है। पद से संबंधित अन्य कोई प्रमाण पत्र यदि आपके साथ में हो तो जरूर डाले उसके अंदर। आवेदन वाले लिफाफे के ऊपर में पद का नाम व कैटेगरी लिखना है, जैसे एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट, किस पोस्ट से अप्लाई कर रहे हो और कैटेगरी में आप कौन सी कैटेगरी में आते हो, ठीक है। ये फॉर्म भरने का तरीका है। आवेदन के सभी कॉलम स्पष्ट व अंग्रेजी के बड़े अक्षर में भरना है आपको, ठीक है। आवेदन में किसी प्रकार की कटिंग या ओवर राइटिंग नहीं करनी है, आप कटिंग चटिंग नहीं करनी है उसमें। इस निर्देश को स्वयं के पास रखना, हाँ ये निर्देश आपको भेज दिया जाएगा, ये अपने पास ही रखना है, ठीक है। एडवर्टाइज टाइम ऑफ लखनऊ, देखो ये किस में आया है, तेईस दिसंबर की जो लखनऊ की एडवर्टाइज टाइम न्यूज़ है उसमें आया गया है, ठीक है। शॉर्ट लिस्टिंग आवेदकों को ही परीक्षा से संबंधित सूचना भेजी जाएगी। क्लर्क तथा सभी टीचर के पदों के लिए आवेदक अंग्रेजी भाषा लिखने पढ़ने में धारा प्रभाव के साथ बोलने में सक्षम हो, ठीक है। जो भी क्लर्क तथा टीचर के पदों पे फॉर्म भरना चाहते हैं उनको अंग्रेजी भाषा लिखने पढ़ने में धारा प्रवाह के साथ बोलने में सक्षम होना चाहिए। इसमें एग्जाम नहीं होगा, ये परीक्षा के संबंधी इंटरव्यू होगा ओनली फॉर, जो आपको सूचना दे दी जाएगी, ठीक है। कॉल के माध्यम से ये बता रहे हैं यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट आवेदकों, ठीक है, कॉल के माध्यम से आपको सूचना भेज दी जाएगी, ठीक है, या लिफाफे के माध्यम भी भेज सकते हैं। अभी हम बात कर लेते हैं पद के बारे में। देखो हेल्पर संविदा के लिए इक्कीस से चालीस एज चाहिए, उसमें तेरह हज़ार मासिक पेमेंट रहेगा। हिंदी पढ़ने में लिखने तथा ट्रेड कार्य का ज्ञान होना चाहिए। दसवीं तक कोई भी योग्यता हो आपकी चलेगी, ठीक है। इसमें ये जो इनका पेमेंट है ये बढ़ सकता है, संविदा है जो भी जितना कार्यकाल रहेगा बारह महीने को उसमें ज़्यादा बढ़ सकता है, हंड्रेड इज़ हंड्रेड परसेंट, ठीक है। वॉचमैन की थ्री पोस्ट है संविदा के लिए, वो भी इक्कीस से चालीस है, तेरह हज़ार मासिक पेमेंट है। हिंदी पढ़ने में लिखने का तथा ट्रेड कार्य का ज्ञान दसवीं तथा कोई भी योग्यता आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। दसवीं तक की कोई भी योग्यता हो चलेगी। और क्लर्क संविदा के लिए पीआरटी रेगुलर ये इक्कीस से पचास तक उम्र है, अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ से लेकर अड़तालीस हज़ार तक पेमेंट रहेगा। पीआरटी रेगुलर पद है ये, पचास प्रतिशत अंकों सहित स्नातक बीएड होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। एक पोस्ट है एनटीटी रेगुलर, इसमें इक्कीस से पचास तक उम्र होनी चाहिए, अट्ठारह हज़ार से लेकर तीस हज़ार पाँच सौ तक इसमें पेमेंट रहेगा। बारहवीं पास तथा नर्सरी या मातेश्वरी या प्री प्राइमरी टीचर डिप्लोमा आपके पास हो तो इसमें फॉर्म आप भर सकते हो, ठीक है। पीजीटी शारीरिक शिक्षा रेगुलर, ये पीटीई की भर्ती है, इसमें इक्कीस से पचास तक एज मांग रखी है और पैंतीस हज़ार से उनसठ हज़ार तक इसमें सैलरी रहेगी। पचास प्रतिशत अंकों से शारीरिक शिक्षा में मास्टर डिग्री तथा कंप्यूटर का ज्ञान में अंग्रेजी पढ़ने लिखने में बोलने में धारा प्रवाह के साथ हायर सीनियर सेकेंडरी स्कूल या इंटर कॉलेज में शारीरिक शिक्षक के रूप में कार्य का अनुभव भी होना चाहिए, ठीक है। अभी मैं बात कर लूँ फाइनली लास्ट डेट की, तो लास्ट डेट की मैं बात कर लूँ।
लास्ट डेट 10 जनवरी 2024 रहेगी इसकी लास्ट डेट। ये फॉर्म कहाँ उपलब्ध होगा तो फॉर्म हम कोशिश करेंगे यदि 21 से 40 के बीच में बीच में आपकी एज है, किसी भी कैटेगरी 25 से 50 या 21 से 40 के बीच बीच में एज है तो हमें मैसेज करें, आपको कोशिश करेंगे फॉर्म फ्री ऑफ कॉस्ट आपको उपलब्ध करवाएंगे। ठीक है, ये telegram channel में ये नोटिफिकेशन और डाल रहा हूँ, एक बार रीड जरूर कर लेना। ठीक है, जो मैंने जो भी जानकारी दी आई होप आपको सब कुछ समझ में आई। और भी कोई मन में क्वेश्चन क्वेरी है तो बेझिझक कमेंट करें, आपकी पूर्णतः हेल्प की जाएगी। ठीक है, थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।